Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, अग्नाशय रस होता है। अग्नाशय रस की जो प्रवृत्ति है वो किस प्रकार की होती है? अगर देखो आपको अग्नाशय रस का पीएच मान आपको पता होगा तो आप बता दो कि ये अम्लीय होता है, क्षारीय होता है या उदासीन होता। अग्नाशय रस का जो पीएच मान है वो कितना होता है? तो देखो ये होता है 7.5 से 8.3 या 8.4 के आसपास होता है। अब बताओ ये 7 से ज़्यादा है? अगर 7 से ज़्यादा होता है तो क्या होता है? क्षारीय। 7 से कम होता तो क्या होता? अम्लीय। और केवल 7 होता तो क्या होता? उदासीन। बताओ सारे तरीके के क्वेश्चन ये पूछे जा चुके हैं और आपको पता भी होना चाहिए। तो फिलहाल यहाँ पर तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। मच्छरों के नियंत्रण हेतु प्रयोग की जाने वाली कीटभक्षी मछली कौन सी है? जल्दी बताओ। तो कौन सी कीटभक्षी मछली है जो मछलों मच्छरों के नियंत्रण के लिए प्रयोग की जाती है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा गैम्बूसिया बा पाइस पोइसिलिया, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, निम्नलिखित में किसके सर्वप्रथम किसने सर्वप्रथम सिद्ध किया कि खट्टे फलों के प्रयोग से स्कर्वी रोग से बचाव किया जा सकता है? जल्दी बताओ किसने सिद्ध किया था ये? तो आपका सही आंसर हो जाएगा जेम्स लिंड, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। तो केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कटक में स्थित है। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वायु प्रदूषण और स्वास्थ्य पर पहले वैश्विक सम्मेलन का जो आयोजन है वो कहाँ किया गया? तो बताओ कहाँ किया गया? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा जिनेवा। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये 2018 में किया गया, इसको भी याद कर लो, और पहली बार किया गया इसलिए इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे कम आयु में एशियाई टूर ऑर्डर ऑफ मेरिट का खिताब किस भारतीय गोल्फर ने जीता? तो किसने जीता? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा शुभंकर शर्मा। ये सबसे कम आयु के युवा हैं, इसलिए ये क्वेश्चन जो है वो आपका इंपॉर्टेंट बन जाता है। योगा एंड माइंडफुलनेस नामक पुस्तक के किसने लिखी? जल्दी बताओ। तो ये पुस्तक किसने लिखी? ये लिखी है आपकी मानसी गुलाटी ने। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने के साक्ष्य मिले?
तो कहाँ पर मिले? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बुर्ज होम, यानी कि पहला ही ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बुर्ज होम जो है ये जम्मू कश्मीर में श्रीनगर के निकट उत्तर पश्चिम में स्थित बुर्ज होम में नवपाषाण अवस्था में मानव कंकाल के साथ कुत्ते का भी कम, कंकाल जो है वो मिला है। तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। सिंधु घाटी सभ्यता में मोहनजोदड़ो का प्रमुख सार्वजनिक स्थल कौन सा था? तो कौन सा था? तो आपका सही आंसर हो जाएगा स्नानागार, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। वैदिक सभ्यता की क्या विशेषता नहीं है? जल्दी बताइए, वैदिक सभ्यता की क्या विशेषता नहीं है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ये नगरीय जीवन पर आधारित नहीं थी, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। नगरीय जीवन पर कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता थी, ठीक है, इसके जीवन में कृषि और पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं वैदिक सभ्यता में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के काल में अंग्रेजों का भारत आगमन हुआ? जल्दी बताओ। देखो जहांगीर के दरबार में आया था कैप्टन हॉकिंस, ठीक है, लेकिन ये पहुंचा था अकबर के दरबार में। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा जहांगीर, ठीक है ना। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से भारत में व्यापारिक दृष्टि से प्रविष्ट हुए यूरोपीय देशों में सबसे अंत में कौन आया था? देखो सबसे पहले आए थे आपके पुर्तगाली, फिर आए थे आपके डच, फिर आए थे आपके अंग्रेज, और सबसे एंड में कौन आए थे? फ्रांसीसी। तो दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नाना साहब के नाम से किस पेशवा को जाना जाता है? तो नाना साहब के नाम से आप किस पेशवा को जानते हैं? बालाजी बाजीराव। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का विस्तृत उल्लेख संविधान की किस अनुसूची में है? जल्दी बताओ। तो किस अनुसूची में है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सातवीं अनुसूची में। और जो समवर्ती सूची है ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, तो ये भी आप याद कर लो। राज्यपाल किस अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यादेश जारी कर सकता है? जल्दी बताओ, कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 213, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? आम भाईचारे की भावना को उजागर करना बिल्कुल है, प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन करना बिल्कुल है, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे रहना बिल्कुल ठीक है, धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देना ये नहीं है। चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। संविधान सभा में सम्मिलित कौन नहीं हुआ था? जूनागढ़ देसी रियासत के प्रतिनिधि ये तो आपके शामिल हो गए थे, हैदराबाद देसी रियासत के यही नहीं हुए थे, इनको जबरदस्ती मिलाया गया था। फिर दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका एक तरफ जलप्रपात दे दिए, एक तरफ उनकी नदी दे दी। दूध सागर जलप्रपात जल्दी बताओ। ये आपका मांडवी है, बिल्कुल ठीक है। कपिल धारा जलप्रपात, कपिल धारा तापी, ये गलत है। कपिल धारा जलप्रपात जो है ना ये नर्मदा नदी पर है, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। दूध सागर मांड मांडवी बिल्कुल ठीक है। शिव समुद्र कावेरी ठीक है। चित्रकूट इंद्रावती बिल्कुल ठीक है। बस कपिल धारा नर्मदा नदी पर है, इसको याद कर लीजिए, यही आपका गलत गलत था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक तरफ एल्युमिनियम संयंत्र दिए, एकदम उनके स्थान के नाम दिए, और जो सम्मिलित नहीं है वही आपको बताना है, जल्दी बताओ। हिंडाल्को को रेनीकूट, ये तो आपका ठीक है। नालको कोरबा, ये भी बिल्कुल ठीक है। और नारको ये कोरापुट में, ये भी बिल्कुल ठीक है। इंडाल्को मेरूट, बस यही गलत है, मैटूर। इंडाल्को जो है ये आपका अलुपुरम में स्थापित है, अलुपुरम यानी कि केरल में, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे, प्रथम हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य फसल कौन सी थी, जल्दी बताओ। तो कौन सी थी? आपका सही आंसर हो जाएगा मैक्सिकन गेहूं, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, गेहूं का भी प्रकार था, गेहूं तो सबको पता, लेकिन मैक्सिकन गेहूं, ठीक है। एक तरफ दर्रा, एक तरफ एक तरफ उस राज्य का नाम, कौन सा सम्मिलित नहीं है भैया आपको बताना है। नाथुला सिक्किम में बिल्कुल है। सिपकिला नैन सिपकिला नैनकिला ये आपके हिमाचल प्रदेश में बिल्कुल है। बनिहाल उत्तर उत्तराखंड, बनिहाल जो है जोजिला बुर्जिल बुनियाल जम्मू कश्मीर में है ये, यानी कि बनिहाल बनिहाल जोजिला बुर्जिल ये सभी जम्मू कश्मीर में है और यहाँ उत्तराखंड दे रहा है, बस यही जो है वो गलत है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन से आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सम्मिलित नहीं है ये हमको बताना है। अरावती इरावती नदी जो है वो म्यांमार में है, हैगी। मैकेंजे यूएसए नहीं, मैकेंजे नदी जो है ये कर, कनाडा की एक महत्वपूर्ण नदी है, तो दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, ये गलत सम्मिलित है। घूमर लोक नृत्य किस राज्य का है? घूमर आप सभी लोग जानते हैं राजस्थान का है, पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिरदौसी ने लिखी है, कल भी आया था ये क्वेश्चन, तो फिरदौसी ने शाहनामा को लिखा, पहला ही ऑप्शन आपका यहाँ पर भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक कौन थे, जल्दी बताओ। स्थापना 1975 में हुई थी, ये भी मैंने आपको बता दिया, दोनों ही थे संस्थापक, यानी कि ए और बी दोनों होगा। तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि वैदिक उत्तर वैदिक युग से संबंध स्थल अतरंजी खेड़ा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, जल्दी बताओ। अतरंजी खेड़ा उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो ये आपका कासगंज में है। पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी शहर निम्नलिखित में से कौन सा है? अगर आपने मेरी उत्तर प्रदेश की Gk वाली वीडियो देखी है तो बता सकते हैं, जल्दी बताओ। तो वो सबसे पूर्वी है आपका बलिया और सबसे पश्चिमी है आपके शामली, ठीक है। और उत्तरी है आपका सहारनपुर और दक्षिणी है आपका सोनभद्र, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा।
काष्ठ नक्काशी घरेलू उद्योग के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर प्रसिद्ध है? जल्दी बताओ। तो कौन सा नगर प्रसिद्ध है? सहारनपुर। दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। और अभी हाल ही मैंने आपको बताया कि सहारनपुर जो है ये उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला भी है, बताया ना। उत्तर प्रदेश का कौन सा जनपद दशहरी आम का सर्वोच्च उत्पादक है? जल्दी बताओ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कौन सा जनपद है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा option number B Lucknow. Lucknow का मलिहाबाद, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है ना। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट। परमाणु नाभिक के बाहर पाए जाने वाला कण वह कण क्या है जिस पर ऋण one point six into ten to power nine minus nineteen coulomb आवेश पाया जाता है? देखो कितना घुमा करके पूछ लिया, जबकि हम सभी लोग जानते हैं कि परमाणु के बाहर के नाभिक के बाहर कौन चक्कर लगाता है? इलेक्ट्रॉन, और उसका आवेश भी दे दिया, आपको घुमाने के लिए दिया ये सब एग्जामिनर ने। तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। रासायनिक प्रतीक सीओ वाला तत्व कौन सा है? तो सीओ जो है वो किसका प्रतीक है? आप सभी लोग जानते हैं कोबाल्ट का, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कैल्शियम का सी ए होता, कॉपर का सी यू होता और कार्बन का तो सी होता, ठीक है, और सी ओ कोबाल्ट का होगा। उत्तल दर्पण का प्रयोग इनमें से किस स्थान पर किया जा सकता है? तो किस स्थान पर करेंगे आप उत्तल दर्पण का प्रयोग? वाहनों के पश्चदर्शी में, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि भारत का सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य बताओ, सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जनघनत्व वाला राज्य कौन सा है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार, पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। माई ट्रुथ के लेखक कौन है? माई ट्रुथ के लेखक कौन है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी, ठीक है ना, वो अलग है माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, ये माई ट्रुथ इसके लेखक है इंदिरा गांधी, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिले के पुलिस बल का प्रधान कौन होता है? पुलिस महानिरीक्षक, पुलिस अधीक्षक, पुलिस महानिदेशक या उप पुलिस अधीक्षक? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके थर्टी सेवन Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कवर करवा दिए। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।